ये देखिए दोस्तों, ये है एलोवेरा। इसे घृतकुमारी भी बोलते हैं और गवार पट्ठा भी बोलते हैं। 20-25 साल पहले कोई ज़्यादा काम की चीज़ नहीं मानी जाती थी, लेकिन जैसे ही बाबा रामदेव मार्केट में आए तो ये जो गवार पट्ठा है, एलोवेरा है, ये गुणों की खान बन गया और एडी से चोटी तक की सारी बीमारियों को हम एलोवेरा से ठीक करने लगे। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं, बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो आप एलोवेरा जेल का यूज़ कीजिए। अगर आपके चेहरे पर फुंसी फोड़े हैं तो भी आप एलोवेरा जेल का यूज़ कीजिए। और अगर आपकी स्किन पे एलर्जी है, खाज खुजली है, तो भी आप एलोवेरा जेल का यूज़ कीजिए। और अगर आपके जोड़ों में दर्द है तो आप एलोवेरा का जूस पीजिए। ये जानकारी जो मैंने आपको दी, ये मजाक नहीं थी दोस्तों, ये सच्ची में होती हैं। ये एलोवेरा सच में ही फ़ायदेमंद होता है। आपने ये पौधा तो अक्सर देखा होगा, घरों में भी होता है और घर के बाहर भी देख लिया होगा, लेकिन ये देखिए इसके फूल भी निकलते हैं। मैंने पहली बार देखे हैं। ये मैं अपने घर आई हुई थी अपने मायके, और ये देखिए एलोवेरा के फूल देखिए आप, इस तरह ये लंबे लंबे होते हैं। ये दो फूल निकले हुए हैं इस पौधे पे। जब पौधे को तीन चार साल हो जाते हैं ना लगाए हुए, पुराना हो जाता है, तब इस तरह के फूल निकलते हैं। आप अगर एलोवेरा का तेल बनाएं तो एलोवेरा जेल के साथ ही इसके पत्तों को भी डाल सकते हैं और भी अच्छी क्वालिटी बन जाएगी। आपने बहुत सारी वीडियो में ऐसे भी सुना होगा कि एलोवेरा के फूल को लाल कपड़े में लपेट के तिजोरी में रख दो तो लक्ष्मी दौड़ी दौड़ी आएगी। लेकिन मैं अंधविश्वासी नहीं हूँ दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं होता है। हमें तो दोस्तों यही सिखाया गया है कि मेहनत और ईमानदारी से काम करो तभी लक्ष्मी आएगी। तो दोस्तों ये जो एलोवेरा का पौधा है, मजाक की बात नहीं थी, सच्ची में यूज़फुल होता है। और जो जो मैंने इसकी क्वालिटी बताई थी ना, वो बिल्कुल परफेक्ट है। आप ऐसे ही मजाक में मत लीजिएगा। आज की ये छोटी सी वीडियो थी, अगर आपको पसंद आई हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।